हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SOP के बारे में, यानी कि standard operating procedure, जिसे हम Safe operating procedure भी कहते हैं। इसको और एक नाम है, वो है SWP, यानी कि सेफ वर्किंग प्रोसीजर या फिर Safe work procedure. तो ओवरऑल जो है इन तीनों का जो मीनिंग है वो एक ही होता है, यानी कि किसी कंपनी में अगर आप जाओगे तो वहां पर इसको standard operating procedure कहा जाता है या फिर Safe operating procedure कहा जाता है या फिर सेफ वर्किंग प्रोसीजर या फिर Safe work procedure. तो ये जो है ये अलग-अलग नहीं है बल्कि एक ही है। तो चलिए जानते हैं इसको थोड़ा डिटेल में कि ये क्या होता है और इसको हम कैसे डेवलप कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो देखते हैं कि Safe work procedure यानी कि होता क्या है। Safe work procedure को रेफर किया जाता है as a job safety analysis यानी कि जेएसए, जॉब हजार्ड एनालिसिस यानी कि जेएचए या फिर safe work method statement. Safe work procedure एक ऐसी प्रोसीजर है जो डिस्क्राइब करता है कि जो भी काम है वो सेफ तरीके से कैसे करना चाहिए। Safe work procedures में आउटलाइंस होती है कि जो भी टास्क आप करने वाले हो या फिर जो भी एक्टिविटी आप करने वाले हो उसके रिलेवेंट क्या हजार्ड्स है, उसके रिलेवेंट क्या रिस्क है और उसके एसोसिएट में क्या कंट्रोल मेजर्स है, जिसकी सहायता से जो भी टास्क है या फिर जो भी एक्टिविटी है वो कंडक्ट की जाती है और जिसकी वजह से जो भी रिस्क है इंजुरी की वो सब रिड्यूस की जाती है। सेफ वर्किंग प्रोसीजर में कुछ इन्फॉर्मेशन दी रहती है कि जिसकी सहायता से जो भी वर्कर्स है वो अच्छी तरह से अपना जो टास्क है वो सेफली परफॉर्म करे। तो चलिए देखते हैं कि वो इन्फॉर्मेशन क्या होती है। तो Safe work procedure में लिखा हुआ रहता है कि जो भी आप काम करने वाले हो वो किस प्रकार आपको करना है उसके बारे में Safe work procedure में लिखा हुआ रहता है। फिर सेकंड पॉइंट आता है कि जो भी वर्क एक्टिविटीज़ है जिसके रिलेवेंट जो भी सेफ्टी मेजर्स है या फिर इन्वायरमेंटल जो भी रिस्क है वो सारी आइडेंटिफाई होती है Safe work procedures में। सेफ वर्किंग प्रोसीजर से हमें ये पता चलता है कि जो भी टास्क है या फिर जो भी एक्टिविटी है उसके सेफ्टी और इन्वायरमेंटल रिस्क क्या है। Safe work procedure में ये डिस्क्राइब किया हुआ रहता है कि जो भी वर्क एक्टिविटीज़ है उसके रिलेवेंट कौन से कंट्रोल मेजर्स आपको अप्लाई करने हैं। उसके बाद क्या होता है कि जो भी कंट्रोल मेजर्स है उसको किस प्रकार आपको इम्प्लीमेंट करना है ताकि जो भी वर्क है वो सेफ मैनर में हो सके और साथ ही साथ जो भी मेजर्स है वो इन्वायरमेंटली साउंड फ्री होने चाहिए। फिर उसके बाद आता है कि कौन से लेजिस्लेशन है, कौन से स्टैंडर्ड्स है या फिर कौन से कोड्स है जिसको आपको कंप्लाई करना है। फिर उसके बाद आता है कि कौन से इक्विपमेंट जो है आप वर्क एक्टिविटी के लिए यूज़ करने वाले हो, जो भी पर्सन्स वहाँ पर काम करने वाले हैं उनके क्वालिफिकेशंस क्या है और कौन सी ट्रेनिंग रिक्वायर है कि जिसकी वजह से जो भी काम है वो सेफ तरीके से किया जाए। स्पेसिफिकली अगर देखा जाए तो Safe work procedure जो है वहाँ पर जो भी पर्सन्स काम करते हैं वो सेफली काम करने चाहिए, इसके रिलेवेंट वो सेफ वर्किंग प्रोसीजर्स होती है।
Safe work procedure के अलावा कुछ कॉमन डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जैसे कि standard operating procedures हो, वो रिलेवेंट होता है कि कौन से इक्विपमेंट आपको करेक्टली यूज़ करने हैं और जिसकी वजह से कोई डैमेज नहीं होगा। standard operating procedure जो है वो ऑपरेटर के सेफ्टी के रिलेटेड नहीं होता है। आपको ये ध्यान में रखना ज़रूरी है कि Safe work procedure जो है वो रिस्क असेसमेंट नहीं है और ना ही वो standard operating procedure है या फिर Safe operating procedure है। खास तौर से देखा जाए तो Safe work procedure जो है वो रिलेवेंट होता है कि वहाँ पर जो भी पर्सन्स काम कर रहा है उस पर्सन्स को सेफली रखना है बाय प्रोवाइडिंग काम की क्या प्रोसीजर्स है उसके हिसाब से। Safe work procedure जो है वो कंसिडर किया जाता है कि वो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है। चलिए देखते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल जो है वो इसको कैसे डेवलप करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि हिरार्ची ऑफ कंट्रोल्स में फाइव स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला है जैसे एलिमिनेशन, फिर है सब्सटीट्यूशंस यानी कि आइसोलेशंस, फिर है इंजीनियरिंग कंट्रोल, फिर है एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल और फिर है पीपी। तो अभी जैसे कि हमने देखा कि Safe work procedure जो है वो कंसीडर किया जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में। तो ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है इसमें क्या-क्या आता है कि Safe work procedures हो गया, उसमें ट्रेनिंग हो गया और सुपरविजन हो गया। तो ये जो सेफ वर्किंग प्रोसीजर्स है ये एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल के अंडर आती है। चलिए अब बात करते हैं कि Safe work procedure हमें कब डेवलप करना चाहिए। तो उसमें पहला पॉइंट है कि जो भी इंसिडेंट या फिर हज़ार रिपोर्ट किया जाता है और उसके कंट्रोल एक्शंस लिए जाते हैं, उस वक्त आपको Safe work procedure जो है वो डेवलप करनी है। जब भी आप रिस्क असेसमेंट करते हो तो उसके लिए आप जो भी रिस्क कंट्रोल मेजर्स निकालते हो तो उस वक्त भी आपको Safe work procedure को डेवलप करना है। फिर उसके बाद आता है कि जो भी काम आप कर रहे हो और इसके रिलेवेंट इसके पहले कभी पास्ट में इंसिडेंट हुआ था तो तब भी उसके लिए आपको Safe work procedure जो है वो डेवलप करनी पड़ती है। जब कभी आप नया जॉब शुरू करते हो और वहां पर जो रिस्क असेसमेंट है वो डिटरमाइन करता है कि वहां पर Safe work procedure की ज़रूरत है। जब भी आपको एनर्जाइज इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन करना हो और वहां पर काम करना हो तब भी आपको डेवलप करना पड़ता है Safe work procedure. जब भी कोई काम का आपको डिमोलिशन करना है उस वक्त भी आपको Safe work procedure जो है वो डेवलप करनी पड़ती है। जब भी आप हैंडलिंग करते हो एस्बेस्टॉस और उसको जब आपको एस्बेस्टॉस को रिमूव करना है तब भी आपको Safe work procedure develop करनी पड़ती है। जब भी आपको रूफ के ऊपर काम करना पड़ता है तब भी आपको Safe work procedure जो है वो डेवलप करनी पड़ती है।
तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा Safe operating procedure, जिसे हम सेफ वर्किंग प्रोसीजर भी कहते हैं, उसके बारे में। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।